हे इवरिवान आप सभी का स्वागत हमारी यूटूब चैनल में तो जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था जो लिंद्यान होता है वो शीए को बचाने के लिए उस कीफ ये अंदर चला जाता है जहां उस रेड फेस्ट घोस्ट ने इस शीए को बंदी बना के रखा वो गोस्ट उसे हैरस करने के कोशिश करता है लेकिन तभी लिंद्यान वहां पे आ जाता है जो उस घोस्ट का धियान दुसरी तरफ भटकाते हुए शीए को वहां से लेके जाहिरा होता है कि वो जो घोस्ट होता है वो अचानक से उस कीफ की ओपनिंग के पास आके खड़ा अब उस घोस्ट की ब्लॉक करने कारण इनका वहां से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है तो यह वापस से कीव के अंदर ही चले जाते हैं अब वे दोने केव के डेरिन के पास बहुत जाते हैं यहाँ लिंदियान जो होता है शीय से कहता है कि तुम्हें जैसे ही चांस मिले तुम यहाँ से भाग जाना तब तक मैं किसी तरह इसे होल्ड करने की कोशिश करता हूँ आगे लिंदियान को हम देखते हैं कि वो अपने शौट से लगातार उस गोस्ट पे अटैक कर रहा होता है यहाँ शीय उसे बिल्कुल छोड के जाना नहीं चाहते थी जिस पर लिंदियान जोर से चिलाते हुए वहाँ से जाने को कहता है अगे लिंदियान उस गोस्ट पे अटैक करता है यहाँ जो इसके शौट के स्प्लैशिश होती है वो इलेक्रिक बेव में ट्रांस्पॉर्म होके उस गोस्ट को हीट कर रहे थी लेकिन इन इलेक्रिक शौक का भी उस गोस्ट पे कोई अफेक्ट नहीं होता दूसरी तरफ हम शीय को देखते हैं जो के बाहर न सीधा उस गोस्ट के हाथ भी लगता है यहाँ शीय लिंतियान से कह रही होती है कि जब हम इस पॉरस्ट में साथ में आए हैं तो साथ में मिलके जाएंगे आगे शीय उसे कहती है कि अब मैं इस गोस्ट पे अटैक करने वाली हूँ तो तुम मौका देखते ही इस पे डबल और यहां शीय के शौड उसके हाथों से चूल जाती है यह तभी मौका देखते ही लिंतियान उस गोस्ट पे अटैक करता है और वहां पे एक बहुत बड़ी इनरजी जिनरेट होती है यहां लिंतियान ही ऑफजर्व करता है कि यह घोस्ट का जो नेक वाला एरिया है वो इस और लाशली अपने शैडो फायर पंचिस से लगता और उसके निक पे अटैक करता है जिसे वो घोस्ट वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाता है और उसका जो इनर कोर होता है वो रिलीज हो जाता है शीय यहां लिंतियान के पास आके पुछती है कि आखर तुमने यह कैसे क्या अ जोनों उस इनर कोर के पास पहुचते हैं जहां जीयों लिंतियान से कहती है कि आखिर उस रिड़ फेस घोस्ट ने सारे क्रिस्टल्स का कलेक्शन क्यू रखा है जिस पर लिंतियान यह गेस करता है कि हो सकता है कि उस घोस्ट ने बहुत सारे लोगों को यहां पर कैप्चर क किया होगा और उनके मरने के बाद उनके इनर कोर यहीं पे रहे गए अब यह लोग यहां बहुत जादा सर्प्राइस रह जाते हैं क्योंकि बहुत सारी इनर कोर वहां पे थे मेंस की उस गोश्ट ने इस तरह के बहुत सारी लोगों को वहां मारा था जिसमें लिंद्यान कहता कि वाव जीद भी लिंतियान का मन नहीं भायता और वो फिर से उस फॉरस्ट में हंटिंग करने के लिए चला जाता है अगे लिंतियान को उस केव के बाहर ये एक बहुत बड़ा जाइंट स्नेक मिलता है जिस पर लिंतियान ये कहते हुए कि इसके इनर कोर को तो मैं हासिल ये वे लोग बाहर निकलने वाले होते हैं कि फिर से उनका रास्ता को रोग लेता है और ये वही स्टूडेंट होता है जो शीए के पीछे पड़ा होता है क्योंकि इन दोनों के पैरेंट्स ने जबरजस्ती इनकी शादी करवाने के लिए तैक है दिया था और वो बार बार शीए को इस चीज़ के लिए फोर्स करता रहता है यहां वो उससे कहता है कि मैंने तुम से कहा था कि तुम मेरे साथ हंटिंग पे जागी तो तुम इसके साथ क्या कर रही हो शीए यहां उसे गुस्से से कहती है कि मैं तुमें अच्छे से जानती भी नहीं है तुम मेरे रा जान उनसे पुछता है कि आखिर किस की हिम्मत हुई मुझ पे पीछे से अटाइक करने की तो वो चम्चा उसे कहता है कि तुम्हें हम लोग इस तरह से जाने देंगे ये कैसे सोच लिया तुमने अगे यहां इन दोने की फाइट शुरू हो जाती है लेकिन लिंद्यान अपने शैडो फायर पंच का इस्तमाल कहते हुए एक जोरदार पंच उस चम्चे पे पड़ता है इस पे वो वही बेहोश हो जाता है यहां जाओ सा लिंद्यान कहता है कि अपने इस कुट्टे को संभाल लोग बहुत ही भौक रहा था जिस पे जाओ लिंद्यान से कहता है कि मेरे पंदे को मार के तुमने अच्छा नहीं किया जिस पे लिंद्यान उसे कहता है कि तुम ही ने इस ट्रबल के शुरुआत पहले की थी और मैंने तो तुम्हारी भाशा में इसका जवाब दिया है आगे यहां इन दोनों की इसी तरह की काफी लंबे चौड़ी डायलोग्स वा है अब हम देखते हैं कि इनके बीच यहां बने वाली होती है कि वहां पे जो लैंड होती है वो हिलने लगती है ऐसा लगता है कि बहुत तीजी से कोई बहुत बड़ा बीस्ट उनकी तरह बढ़ रहा होता है लेकिन हम जब बीस्ट को देखते हैं तो एक प्यारा सा फ्लाव को भी यह लोग मॉंस्टर बना देते हैं फोल तो कितने प्यारे होते हैं लेकिन इस फ्लावर को देखी कि इतनी जोरदार खुखार दहार मारता है कि वहां पे खड़े सारे बंदों की हालत खराब हो जाती है और इसके इसी दहार के साथ हमारी एपिसोड भी यही होता है फिन झाल आप बंदों की वही होताई और देख।